हेलो दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आपका हमारे चैनल के नई वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर सागर। तो दोस्तों आज आपके साथ काफ़ी अच्छा नक्शा शेयर करने वाले, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो जो प्लॉट रहेगा उसके साइज 15 फीट बाई 50 फीट रहने वाली है, वेस्ट फेसिंग प्लॉट रहने वाला है। इस प्लॉट के सामने की तरफ मतलब वेस्ट की तरफ रोड का अप्रोच रहेगा, बैक की तरफ मतलब ईस्ट की तरफ भी रोड का अप्रोच रहने वाला है। मतलब उस तरफ भी अपन वेंटिलेशन दे सकते हैं। जो नॉर्थ और साउथ है उस तरफ अदर ओनर प्रॉपर्टी है, उस तरफ की दोनों दीवारें कॉमन रहने वाली हैं। तो ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर का यहाँ पे नक्शा बनाया हुआ है, पूरा डिटेल में समझने वाले किस तरह बनाया गया है। तो वीडियो के साथ बने रहे और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों सामने की तरफ यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको तीन फीट वाइट का बरामदा मिलता है। देन उसके बाद यहाँ पे मेन डोर डिजाइन किया गया है। यहाँ पे ड्राइंग हॉल रहने वाला है, काफ़ी बड़ा ड्राइंग हॉल यहाँ पर देखने को मिलता है। लंबाई उसकी 16 फीट छः इंच रहेगी, चौड़ाई उसकी 14 फीट तीन इंच रहने वाली है। यहाँ पे हमने सीटिंग का पोर्शन डिजाइन किया हुआ है। यहाँ पे आपका टीवी यूनिट रहेगा। देन उसके बाद यहाँ पे सामने की तरफ विंडो मिल जाती है वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए। सीढ़ियाँ यहाँ पे ड्राइंग हॉल में से देख सकते हैं कुछ इस तरह जाने वाली है। और उसके नीचे की जो लैंडिंग के नीचे के मतलब सेकंड नंबर के जो फ्लाइट है इसके नीचे यहाँ पे आपको बाथरूम मिलता है। तो यहाँ पे इस लॉबी में पहुँच जाते हैं। लॉबी में यहाँ पे आपका बाथरूम रहेगा। बाथरूम के साइज आठ फीट बाई चार फीट तीन इंच रहने वाली है, जो कि आपकी सीढ़ियों के नीचे रहेगी। देन उसके बाद उसके साइड में यहाँ पे डब्ल्यू सी देख सकते हैं, चार फीट दो इंच बाई तीन फीट छः इंच का रहने वाला है। दोनों टॉयलेट बाथरूम के डोर यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप वॉश बेसिन का प्रोविजन दे सकते हैं। वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए यहाँ पे हमने कटआउट दिया हुआ है, जिसे आप शाप भी कह सकते हैं। इसके साइज तीन फीट छः इंच बाई तीन फीट छः इंच रहने वाले, इसे वॉश एरिया की तरह यूज़ कर सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पे तीन फीट वाइड का पैसेज मिल जाता है। यहाँ पे हमने किचन डिज़ाइन किया हुआ है। यहाँ पे क्लोज टाइप का किचन रहने वाला है। आप चाहे तो ओपन किचन भी यहाँ पे बना सकते हैं ये दीवार को हटा के, ठीक है। तो यहाँ पे जो किचन डिज़ाइन किया गया है उसकी साइज दस फीट पाँच इंच बाई दस फीट आठ इंच रहने वाली है। किचन का वर्किंग प्लेटफॉर्म यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। देन उसके बाद गाइस आगे चले जाते हैं। आगे यहाँ पे बेडरूम मिलता है तेरह फीट तीन इंच बाई दस फीट नौ इंच का। इसकी ओपनिंग यहाँ से रहने वाली है। और यहाँ पे देख सकते हैं बैक साइड भी छोटी सी गली रहने वाली है, मतलब उस तरफ भी आपने एक डोर दिया हुआ है और वेंटिलेशन यहाँ से आप दे सकते हैं। तो इसमें यहाँ पे देख सकते हैं डबल बेड डिज़ाइन किया गया है। यहाँ पे आपकी अलमीरा रहेगी। और दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कि सीढ़ी आपके घर के अंदर से रहने वाली है, जैसे अपन सीढ़ियों से ऊपर की मंजिल पे जाते हैं तो हम इस लॉबी में पहुंच जाएंगे। यहाँ पे हमने कॉमन टॉयलेट दिया गया है, मतलब जो भी अंदर से आता है तो भी उसे यूज़ कर सकता है। तो इसी साइज पाँच फीट छः इंच बाई चार फीट नौ इंच रहने वाली शाफ्ट जैसे कि तैसे रखा हुआ है। देन उसके बाद यहाँ पे आपको एक बेडरूम मिल जाता है बारह फीट नौ इंच बाई चौदह फीट तीन इंच का। इसकी ओपनिंग यहाँ से रहने वाली है। और सामने की तरफ आपको साढ़े तीन फीट वाइड की बालकनी भी देखने को मिलती है। और जो बैक साइड का पोर्शन रहेगा आपका हाउस का, तो यहाँ पे पूरा ओपन टेरेस रहने वाला है। तो दोस्तों इस तरह डिज़ाइन किया था पंद्रह फीट बाई पचास फीट में वन बी एच के का House Plan और फर्स्ट फ्लोर पे वन बेडरूम। तो 750 स्क्वायर फीट का नक्शा आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें। Thank you for watching guys.